Hello friends, welcome to our YouTube channel Astrology Tips Hindi में। आज की वीडियो संकष्टी चतुर्थी 2021 2 या 3 जनवरी, पूजा का शुभ मुहूर्त, चंद्रोदय का समय, संपूर्ण पूजा विधि। मान्यताओं के अनुसार किसी भी शुभ काम को शुरू करने से पहले भगवान गणपति जी की पूजा आराधना की जाती है। संकष्टी चतुर्थी का अर्थ संकट को हरने वाली चतुर्थी है। बता दें कि संकष्टी चतुर्थी हर माह के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाई जाती है। ये दोनों ही चतुर्थी तिथियां बहुत ही खास मानी जाती है। चतुर्थी तिथि को भगवान श्री गणेश को समर्पित गणेश चतुर्थी व्रत किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पौष मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को अखूरत संकष्टी चतुर्थी व्रत रखा जाता है। अखूरत संकष्टी चतुर्थी व्रत 2 जनवरी 2021 शनिवार के दिन रखा जाएगा। मान्यता है कि इस तिथि पर भगवान श्री गणेश जी की विधि विधान से पूजा करने से व्रती की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और बिगड़े हुए काम बन जाते हैं। भगवान गणेश जी अपने भक्तों की सभी परेशानियों और विघ्न बाधाओं को हर लेते हैं, जिस वजह से इन्हें विघ्नहर्ता और संकट मोचन भी कहा जाता है। आज इस वीडियो में हम आपको संकष्टी चतुर्थी व्रत की तिथि, शुभ मुहूर्त, मान्यता और पूजा विधि के बारे में बताएंगे। अगर इससे पहले आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानेंगे संकष्टी चतुर्थी के महत्व के बारे में। मान्यता है कि अखूरा संकष्टी चतुर्थी व्रत करने वालों के सभी कार्य सिद्ध होते हैं और संकट दूर हो जाते हैं और व्रती को भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस तिथि पर भगवान गणपति के पूजन के साथ ही चंद्र पूजन भी बहुत ही शुभ माना जाता है। चंद्रोदय के बाद पूजा कर व्रत पूर्ण किया जाता है। माना जाता है कि संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखने से कुंडली और विवाह से संबंधित दोष दूर होते हैं। वहीं जिन लोगों को शिक्षा से संबंधित बाधाओं का सामना करना पड़ रहा हो, उन्हें भी संकष्टी चतुर्थी व्रत रखने की सलाह दी जाती है। जो भक्त पूरी भक्ति भाव और निष्ठा से इस दिन व्रत रखते हैं, भगवान श्री गणेश जी की कृपा से उसकी सभी मनोकामनाएं जल्द ही पूर्ण होती हैं और साथ ही उन्हें बल, बुद्धि, विद्या का वरदान प्राप्त होता है। अब जानेंगे संकष्टी चतुर्थी व्रत तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। सुबह की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट से छह बजकर बीस मिनट तक। शाम की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से शाम छह बजकर अट्ठावन मिनट तक। अब बात करेंगे संकष्टी चतुर्थी व्रत की पूजा विधि के बारे में। भगवान गणपति में आस्था रखने वाले लोग संकष्टी चतुर्थी पर व्रत रखकर और उन्हें प्रसन्न करके मनचाहे फल की कामना करते हैं। इस तिथि पर व्रत के लिए सुबह स्नान आदि करके स्वच्छ कपड़े पहने, संभव हो तो इस व्रत पर पीले वस्त्र धारण करें। अब पूजा के लिए एक चौकी लें और उस पर गंगा जल छिड़क कर पवित्र करें। अब पीले रंग का कपड़ा बिछाकर भगवान गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। भगवान गणपति जी के समक्ष कलश स्थापना करते हुए पूजा में तिल के लड्डू, रोली और मूली, गुड़, चावल, तांबे के लोटे में जल, धूप, फूल, माला, प्रसाद के रूप में केला और मोदक अर्पित करें। भगवान गणेश जी को दुर्वा अति प्रिय है, इसलिए संभव हो तो भगवान को दुर्वा अर्पित करें। भगवान गणेश जी के मंत्र ओम गण गणपति नमः का जप करें। अब भगवान गणपति जी की व्रत कथा सुने और आरती गाएं। शाम को चंद्रमा को अग्र देकर व्रत पूर्ण करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। आगे की ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।